असलाव औरेकुम मेरे नाम है जिशान उस्मानी आज आप लोगों को विजिट करवाना है नासा का केनेडी स्पेस सेंटर का आज का हमारा विजिट ये बिहाइंड इस सीन है कि जो आटमिस है अटलांटिस हैं बाकी जो भी शिप होते हैं उनके जो भी वहाँ पर जाते हैं र गाइगन्टिक फेसिलिटी है और नासा कितना बड़ा बस्यू अरीज रगबे पे बना हुआ है नासा से मुतालिक डिटेल्स में वीडियो के अंदर के मेंट्री में आपको बताता जाओंगा आए मेरे साथ नासा का विजिट करते हैं आईए चलिए नासा की सेर करते हैं इनासा के रोकेट्स हैं और इन रोकेट्स के बारे में अभी थोड़ी देर के अंदर हम जाके बात करते हैं कि रोकेट्स किस किसम के हैं और क्या कर रहे हैं सबसे पहले इनका ये नेचर एंटेक्नोलोजी का जो एक्जिबेट है हम ये देखते हैं केनेडी स्पेस सेंटर से मेरा तालुक बहुत पुराना है मैं अपना मास्टर्स और पीजडी करने एफाइटी में आया फ्लॉरिडा इंस्टिटिट उर टेकनोलोजी तो हमारे पास जो स्पेस प्रोग्राम के डीन थे वो फॉर्मर एस्ट्रोनोट थे वो खुद चांद पर होके आ चुके थे आपको दुनिया में एक टिक्नी ऐसी उनिस्टिट मिलेंगी जहां पर डीन जो सिट्ट पढ़ा रहा हो उसमें उसने फिसिकली उकाम किया हूँ वो खुद चांद के अपर होकर आया हो अभी तक फ्लोर टेक्स से पाच एस्ट्रोनाट्स बन चुके हैं सुनिता विलियम्स का अपने रिसे नहीं नाम सुना होगा जो जो नई कमर्शिल फ्लाइट जा रही है इस पेस के अंदर वो भी हमारे पास से उन्हें मास्टर्स क्या रहा हूँ जाता है उपर उसके यहां पर इन्होंने कॉक्पिट्स लगाएवें ताकि आप बेट के यहां पर देख सकते हैं हाओ इट फील्ज लाइक कि अंदर ओर्टिका टेलिस्कोप हमारे पास मुझूद है जो वन उप दी लार्जस टेलिस्कोप है यह साउट इस के अंदर कि अंदर नो वी आरेट रोकेट गार्डन यहां पर सारे रोकेट्स लगे में जो कभी ना कभी उपर गए और इन तमाम रोकेट्स के साथ उनकी कोई ना कोई हिस्ट्री लिखी हुई है कि यह कॉक्पिट है जिसके उपर आप बेट कर फील कर सकते हैं कि आउट फील टूसेट ना कॉक्पिट लाइक दिस और हम मेंड बिल्डिंग की तरफ जा रहे हैं फ्रट एक के अंदर एस्ट्रो बाइलोजी का प्रोग्राम है जो कि दुनिया का वाहित प्रोग्राम है अम्रिका का वाहित प्रोग्राम है जो किसी यूनिस्ट्री में होता है जिसमें हम पढ़ते हैं कि अगर एलियन्स की बा और्गनिजम्स होंगे तो किस किसम के होंगे, क्या खाते होंगे, कैसे नशनम अपाते होंगे, कैसे रिपूडूस करते होंगे, बड़ा यूनीक पोग्राम है. हमारे पास FIT में मार्स गार्डन भी है जहां पर हम मार्स की जो जमीने वहां की जो मिटी होगी उसके ओपर अगर हम कोई फल, पोदा, सबजी उगाना चाहें तो कैसे उगाएंगे उसके उपर रिसर्च होती है अभी हम आगा हैं अपोलो सेटरन के अंदर उनका जो एकसीपिट है उसके अंदर और आपको विजिट के राते हैं जो एज करूश को जोजा करना इसल्फ भास्वान Googledd प्रीजिय। उमाजिए इस अपने हैं लोग। लाज़ को आजर रे बाज़ मैं आप इस लुट रबागे सेमें लुट भाज़ अ समय सीगिन लग्याने टो बाल्स बीस के लिए्याने लेघ्याने ले वाराघने कि अपने हैं पिसे लोली नाया बढ़फ जाज मैं नाया इयूर पिर्भी लुप मैं अर्णाभ कार दिए है कि हुआ झाल दो कई अ… ऐस perceived hay तो ऴोको अषाश सऽे का नझैंना सफसी जज आठी Parliament कि अहला है कि अगे किार धिन के अग्रोट अग। केनेडी स्पेस सेंटर जो के नासा का में नाच पहड़े है, स्काइलेब से लेके अभी आर्टेमे से, अपलांटे से, अपोलो, 11 से लेके, 17 अजितनी फ्लाइट से सारे के सरे, यतनी भी मेंट human missions गरे हैं वहाँ पर, स्पेस के अंदर, केनेडी स्पेस सेंटर से यहां से जाते हैं, यह बहुत हूच फैसिलिटी है, इसके अंदर इसकी जो टोटल रगबा है, वो 144,000 एकर्स के उपर हैं, हूच फैसिलिटी है, कोई 7,000 से ज़्यादा फैसिलिटीज हैं, अभी इने ने कमर्शल भी जो पेलोड स उच्छे दर्वाजे पूरी दुनिया में कहीं नहीं पाई जाते हैं इनका जो लांच कंट्रोल सिस्टम है वहीकल जो तीन सो असी फिट रोकिट को वहीकल एकसेंबली बिल्डिंग से लेके लांच पेट तक लेके आता है उससे बड़ा लेन वहीकल दुनिया में चारहजार एलिगेटर्स पाई जाते हैं जो अब नया नासा का मिशन जा रहा है ये कोई इनसान चांद के अपर अमरीका से कुछ 53 साल बाद जा रहा है लास्ट अपॉलो सेमंटीन में गए थे दिसंबर बारह से उननीस मेरे ख्याल साथा उननीस सो बाहत्तर के अंदर तो 2025 के अंदर फिर यहां पे हुमन फ्लाइट जाएगी तो तक्रिबं 53 साल बाद जा रहा है आर्टेमिस का नाम इन्होंने अपॉलो की विए से लिया अपॉलो जो था वो बेसिकली बेटा था जो ग्रीक मेथोलोजी के अंदर है लेटो और जियूस का उसकी जोड़वा बहन क जाएगा इस दोधरपच्शेस के अंदर जो मेंन मिश्न जा रहा है चांद के अपर यह उनिक इसलिए कि इसमिनी मरतबा को ओर जा रही है जो चांद पर जाईगी और मेंन उफ कलर जानि कोई काला बंदा जाएगा चांद के अपर इस वजए से बड़ा उनिप है और अब हम अट्लांटिस एक्जिविट के अंदर आ गए इन चीजों का मलूम होना हमारी लिए बड़ा ज़रूरी है किस तरह साइंस तरक्की पा रहे हैं किस तरह बाकी लोग काम कर रहे हैं नासा का बजट 25 बिलियन डॉलर का है इस ट्रिप के आखिर में एक मूवी देखी एस्टरॉइड हंटर्स के नाम से खुदा ना खास्ता कोई एस्टरॉइड अगर दुनिया की तरफ आएगा और वो डूम्स डे स्विनारियो कोई हो कि पूरी दुनिया से तबाँ हो जाएगी तो किस तरीके से नासा यहां से अपने जहाज भेज़ के रॉकिट भेज़ के उसके अपर न्यूक मारेगा और उसकी ट्रेजिक्टरी को चेंज करेगा अब बताइए इनसानिती खिद्मत है या नहीं है कि सुबा शाम एक स्टाफ की टीम पूरी बेटके से भी अबसर्व कर रही होती है कि कोई एस्टरोईट, कोई सैयारा, कोई ऐसी डेबरीज से इस तरह स्पेस पे ना आ जाए जिससे किसी का नुक्सान हो अब दुनिया के अपर किसी चीज़ पर टेक होता है तो पूरी दुनिया उसे मतासिर होती है इसमें वो नहीं देखते कि वो गोरा है या काला है, मुसल्मान है या क्रिस्चन है वो पूरी इनसानियत के लिए काम कर रहे हैं और 25 बिलियन डॉलर उसके उपर लगा रहे हैं हमारे मुल्क में कितने लोग होगे हैं जिनको ICPS का पता हो कि ICPS क्या चीज़ें इन्टेरिम क्रायोजेनिक प्रोपॉल्शन स्टेज किसे कहते है इन तमाम चीज़ों को पढ़ने से आपको पता लगता है दुनिया किदर जा रही है मिसागी तोर पे लोग मुस्से पूछते हैं जी इलोन मस्क जो है उसको बिलाया लोगों ने इतना चड़ा दिया उसे कुछ नहीं किया इलोन मस्क से आने से पहले एक किलोग्राम का पेलोड आपको चांद पहेजना है उसकी कोस्ट चोवन हजार डोलर थी वो रिडियूस होके आजकल बाइस सो डोलर हुई है और अब उन्हें ने कमर्शल जो दे दी है जिसमें डैनेक्टिक सिस्टम्स हैं ब्ली ओरीजिन हैं बोईंग है तो ये कोस्ट को 2025 तक 1200 डोलर के उपर लेकर आजाएंगे अब सोचिए हमारे मुलक में जहां पोस्ट आफिस से एक पारसल नहीं पहुशता यहां पर ये 1200 डोलर के अंदर एक किलोग्राम का पेलोट चांद के उपर पहुशा रहे है हमारे पास यहां पर किसी को फोन करो तो हेलो के आवाज आ रही है हेलो के आवाज आ रही है चार दफ़े बोलना पड़ता है वहाँ पर ये डीप स्पेस नेटवर्क बनाके वोईजर से बात करने हैं जो लाको मील दूर है हमारी मिलकी बैसे बाहर जा चुका है तो यह सबकर सब जो इतनी जादा तरकी हो रही है साइंस के अंदर हम इसे बहुत पीछे हैं और बिसकी बिलकुल आसपास में भी नहीं है हमारी मिलकी नहीं है कि यहां पर हमने सी एल पीएज देखा जो कमर्शल लिउनर पेलोड सर्विसेज हैं उनकी जो आफिसेज बगारा हैं पेलोड की मैं पो कोस्ट बता चुका हूं वो चोवन हजार डॉलर से डिडियूस होके तक्रीबन तक्रीबन बारा सु डॉलर में आ चुकी है ही साहन फ्सार यफ टुके जो के स önलेके ज गबारा रो चो रॉलर में फ क्रिके द में हचार पारा बगसे हैं की की जो अंकी की है कि वी चूज़ टू गो टू दी मून एक मशूर लाइन है जोन एफ केनेडी प्रेजिडेंट की जोनोंने राइस स्टेडियम में उनीसो बास्त में कहा था कि हम चूज किया कि हमें चांद पर जाना है और फिर उदस साल में काम हो भी गया था केसी नासा ज़रूरी आप देखें अगर अमरीका आएं तो बिलकुल भी इस चीज़ को ना भूले और इसका जूरू चक्र लगाएं अब बहुत ज़्यादा मजीद इस वीडियो के आखिर में एक लिंक दे रहा हूं जहां से आपना बोर्डिंग पास्परिंट कर सकते हैं आर्टीमस की नेक्स फ्लाइट के लिए तो अगर आप कम से कम चांद नहीं आ सकते हैं तो आपका नाम कम से कम चांद पर जरूर चले जाएगा इसके लावा मेरी जीरो ग्रिविटी की वीडियो है उसका लिंक भी शेयर कर रहा हूं कि जीरो ग्रिविटी किस दर आप एक्स्पिरियंस कर सकते हैं दुनिया में रहे के आप ज़रूर देखिएगा और कमेंट्स में मुझे बताइएगा कि ये विलोग आपको पसंद आया दनी आए ताकि मैं ऐसे विलोग मुझेद बना सकूँ